पिछले साल मार्श महीने में कुरिना लॉकडाउन लगा जिन इलाकों में कुरिना के मरीज आ रहे थे वा बंदीशे लगाई गई स्थिती नियंदर्ण में आने लगी लेकिन सरकार ने प्रवासियों को लाने का जो फैसला लिया उससे चिंटाय बढ़ गई प्रवासियों को तो रहात मिली लेकिन अधिकारियों के लिए चुनौती का सबब बन गया इस चुनौती से जूचते हुए साड़े तीन लाख से अधिक प्रवासियों को उनके घर दख साकुशल पहुचाया गया राजे सरकार ने कौरोन लॉगडाउन के बीच मैं महीने में प्रवासियों को वापिस उत्रा खंड़ लाने का एलान किया था एक और किंद्र सरकार ने विशेश ट्रेनों का संचालन शुरू कर दिया तो दूसरी और राजे सरकार ने भी इस दिशा में अपनी बसे दूसरे राजे को भेजनी शुरू कर दी कुरिन लॉकडॉन की बज़े से अपने काम धंदे थप होने से परिशान प्रवासियों के लिए सरकार की ये घोचना बड़ी राहत लेकर आई थी हरद्वार जिले में पुलिस ने महिला को लाखों रुपे की कीमत की स्मैक की बड़ी खेट के साथ गिरफतार किया है महिला का पती पुलिस के हक्ते नहीं चड़ पाया है पुलिस ने महिला और उसके पती के खिलाफ केस दर्च कर लिया है साथ ही महिला की कोट में पेशी कर उसे जेल भी बेज दिया गया है स्पी देहात कारेले में स्पी देहात ने प्रेसकारता कर बताया कि भगवानपुर शेत्र में पुलिस को लगतार स्मैक की बिक्री होनी की सूचना मिल रही थी इस पर पुलिस की ओर से मुकबीर को अलट किया गया था सोमबार राज सूचना मिली थी कि शित्र के सिकंदरपूर भैसवाल गाउ में राशित के घर पर बड़ी मातरा में स्मैक रखी हुई है सूचना पर राशित के घर पर दबिश दी गई और घर की तलाशी दी गई इस बीज घर से एक दश्मलक चारडो किलोग्राम स्मैक बरामत किया गया पूलिस ने राशित की पतनी को घर से गिरफतार किया जब कि राशित घर से फ़रार हो गया पूश्टाज में आपको बता दें महिरा ने बताया है कि पती राशित बरेली से स्मैक खरिट कर लाता था उत्रकंड हाई कोट ने हलदवानी में रेलवे की जमीन पर अवेर तरीके से काबिस लोगों पर पीपी एक्ट सरकारी स्थान आपराधिकृत अधी भोगियों की बेदकली अधिनियम 1971 के तहत कारवाई करने के निर्देश दिये है हाई कोट ने मामली की सुनवाई करते होए रेलवे को आदेश दिया है कि वे अतिकरमन कारियों पर तीन महिने के अंदर पीपी एक्ट के तहत कारवाई करे कोट ने डियम को भी आदेश दिया है कि जमीन पर होई कबजे को लेकर सर्वे कराया जाए और उसकी रिपोर्ट साथ अप्रेल तक कोट में पेश करे हल्दवानी निवासी रवी शंकर जोशी की जनहित याचिका पर सुनवाई की बाद दिर्देश दिये गए है जोशी ने याचिका में कहा था कि गफूर बस्ती में रेलवे की बूमी पर 4365 अतिकरमन कारियों ने कबज़ा किया हुआ है पूर्व में भी 2016 में हाई कोट ने उक्त अतिकरमन को हटाने के आदेश दिये थे